तो नेहरू स्टेडियम में अभी हम गाज़ियाबाद के मौजूद है और यहाँ पर लगातार देश विदेश के जो खिलाड़ी है वो परफॉर्म कर रहे हैं, इसलिए इसका नाम Legends Trophy है, क्योंकि यहाँ पर क्रिकेट के कई दिग्गज खिलाड़ी आपको खेलने के लिए गाज़ियाबाद के इस ग्राउंड में दिख जाएंगे। और अगर आप दर्शकों की बात करें तो आप देखिए कि कितना उत्साह है, रात के वक्त लोग इस मैच को एंजॉय कर रहे हैं और ना केवल गाज़ियाबाद से बल्कि बाहर से भी जो ये लोग हैं ये आके एंजॉय कर रहे हैं। क्या नाम है आपका भाई साहब?
मेरा नाम राहुल है सर।
राहुल, आप कहाँ रहते हैं?
मैं सर यहीं रहता हूँ नेहरू नगर में।
राहुल, ये बताइए, नेहरू स्टेडियम जो है काफ़ी पुराना भी है और इस तरीके के मैच का आयोजन हो रहा है जिसमें विदेश के खिलाड़ी भी दिख रहे हैं, क्या एक्साइटमेंट लेवल है?
बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट लेवल है सर। हम कल भी आए थे और आज भी आए हैं, स्पेशली फॉर suresh raina. ये
देखिए, suresh raina का ये एक होम ग्राउंड भी है, वो गाज़ियाबाद ही उनका घर भी है। suresh raina को लेके आप क्या कहना चाहेंगे, उन्हें देखने के लिए मिल रहा है?
बहुत ही अच्छे खिलाड़ी हैं और हम उनको देखने के लिए, उनकी बैटिंग के लिए स्पेशली यहाँ पे इंतज़ार कर रहे हैं। थोड़ी देर में वो खेलने आ रहे हैं। यहीं के राजनगर के रहने वाले हैं, suresh raina गाजियाबाद के।
देखिए, suresh raina को लेकर विशेष उत्साह यहाँ पर देखने को मिल रहा है क्योंकि गाज़ियाबाद के ही वो खिलाड़ी भी है। आपका क्या नाम है सर?
मेरा नरेंद्र कुमार।
आप कहाँ के रहने वाले?
मैं यहीं गौशाला विजयनगर।
विजयनगर रहते हैं। कैसा लग रहा है ये मैच आयोजित?
बढ़िया लग रहा, पहली बार देख रहे हैं अपने स्टेडियम में गाजियाबाद में। बहुत अच्छा महसूस, गर्व महसूस हो रहा है।
तो ऐसे मैच का आयोजन होना चाहिए
बिल्कुल होना चाहिए।
आपका क्या नाम है?
सतीश।
आप क्रिकेट में रुचि रखते हैं?
Yes sir.
तो कौन सा फेवरेट खिलाड़ी आपका खेल रहा है इंदौर?
सर मेरा आपका Suresh Raina sir. Suresh Raina my favourite.
अच्छा, वो आपका फेवरेट है। अच्छा, और लोगों से हम थोड़ा बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
लक्ष्मण सर।
लक्ष्मण, आप कहाँ रहते हैं?
मैं यहीं रहता हूँ गाजियाबाद में।
हाँ, तो ये जो क्रिकेट का आयोजन हो रहा है, विदेशी खिलाड़ी भी खेल रहे हैं अपने ही गाजियाबाद में, इस पर क्या कहेंगे?
सर अच्छा लग रहा है बहुत, जो विदेशी खिलाड़ी खेल रहे हैं और हमारे टीम इंडिया भी खेल रहे हैं, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। एंड खासकर मैं suresh raina के लिए करूँगा, बहुत अच्छा है, इंडिया का प्लेयर है और अच्छा परफॉर्मेंस करेगा।
क्या नाम है आपका भाई साहब?
विकास चौधरी।
विकास जी, कैसा लग रहा है इन खिलाड़ियों को अपने साथ देखते हुए जिन्हें टीवी पे देखते थे, आज गाजियाबाद के स्टेडियम में?
बड़ा अच्छा लग रहा है और बड़ा उत्साह लोगों के अंदर। जो खिलाड़ी आज तक लोगों ने टीवी पे देखे हैं, यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। दिल्ली, नोएडा और एनसीआर के बहुत लोग यहाँ पे आ रहे हैं। सहवाग, suresh raina और कई ऐसे खिलाड़ी, harbhajan singh, यूसुफ पठान खिलाड़ी खेल रहे हैं। बड़ा अच्छा लग रहा है लोगों को।
कई सारी टीमें भी है यहाँ पे, आप किसी को सपोर्ट कर रहे हैं?
हम बिल्कुल सपोर्ट कर रहे हैं, सहवाग की टीम सपोर्ट कर रहे हैं। मैं हरियाणा बिलोंग करता हूँ और सहवाग की टीम में 5-6 लड़के हमारे जानने वाले भी हैं। मलखान सिंह है, राकेश हैं, एक अपने आर्मी से है महेंद्रगढ़ से, वो सभी हरियाणा से हैं। उनके सपोर्ट में यहाँ से आए हैं सभी।
अच्छा, कुछ और लोगों से बात करेंगे। आपका क्या नाम है भाई साहब? क्या नाम है आपका चाचा?
मेरा नाम राजेश स्वामी है।
आप गाजियाबाद के ही हैं?
हाँ जी, गाजियाबाद के।
तो ये नेहरू स्टेडियम अब दोबारा से रौनक से भर गया है, खिलाड़ी खेल रहे हैं, कैसा लग रहा है?
बढ़िया लग रहा, बहुत बढ़िया लग रहा जी।
किन के साथ आप आए हैं?
हम तो घूमने आए थे जी।
घूमने आए थे?
हाँ जी।
उस दौरान मैच भी देख लिया?
हाँ जी, मैच भी देख लिया।
मैच भी देख लिया। और कुछ लोगों से बात करेंगे। क्या नाम है आपका भाई साहब?
मैं संदीप पहलवान।
आप कहाँ रहते हैं?
मैं बागपत। बागपत से यहाँ मैच देखने आया हूँ।
तो किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं, कौन से खिलाड़ी को देख रहे हैं आज?
ये जो अभी आया, जो भज्जी की तरफ से जो टीम खेल रही है उनकी तरफ से।
तो क्या कहना चाहेंगे ये गाजियाबाद के स्टेडियम में जो आयोजन किया गया?
बहुत अच्छा लग रहा है जी गाजियाबाद स्टेडियम में, बहुत अच्छा लग रहा है जी। आज पहली बार है, हम तो काफ़ी 8-10 साल से यहाँ देख रहे हैं, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है। मतलब ऐसा पहली बार हुआ गाजियाबाद में, मतलब दूसरी बार हुआ पर हमें पहली बार देखने का मौका मिला।